तो आज के प्रयोग के लिए हमें चाहिए एक आज की बोदल, एक प्लास्टिक की ट्यूब, एक बलून, कुछ रबाबैंड और सैलो टिप तो पहला स्टैप है बलून को पाइप में बाढ़ना, उसकी लिए पाइप को बलून में टालें और एक रबाबैंड की मदद से उसे अच्छी तरह से बाढ़ दे, ध्यान रखें कि बलून पाइप से अच्छी तरह से बंद गया, अब इस पाइप को गुबारे की तरफ से कांच की बोतल में डाल दीजिए, ध्यान रखिए कि गुबारा काफी अंदर तक जा चुपाओ, अब इसे सेलो टेप की मदद से बोतल से बाढ़ दीजिए, पाइप को बोतल से अच्छी तरह से बाढ़ दीजिए, और ध्यान रखें कि बोतल का मुण खुला रहे हैं ताकि उसमें पान नहीं जा सके, ये करने के बाद अब हम आगे के लिए तयार हैं, अब इसे पानी में डालते हैं, अब हमने बोतल पानी में डाल दी है, अब जब हम गुबारे में हवा बरेंगे तो बोतल को ऊपर आना चाहिए, अब बोतल ऊपर आगे, अगर हम इसमें अब दीरे दीरे हवा निकाले तो बोतल वापस मीजे चली जाए, झाल झाल